दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके बारे में और इसके बारे में गलती से भी इस वीडियो को मिस नहीं करना मैं हूं मनू आपको शॉपिंग बंदू लगे हार शुरू करते हैं दोस्तों हुआवे ने अपना नया सूपर मिड रेंज फोन अनौन्स कर लिया है ओनर 7X यह फोन मोटो के G5S प्लस और शामी के A1 से कंपीट करेगा लेकिन इसमें दो ऐसी खास बाते हैं जो यह बाकी के दूसरे फोन में नहीं है पहली बात इसकी बिल्ड कॉलिटी जो स्टे आपको LG Q6 में मिलेगा और कोई फोन में नहीं मिलेगा लेकिन यह फोन आपको मोटो G5S प्लस और शामी A1 के सारे स्पेक्स लेके आ रहा है और साथ ही साथ आपको यह दो चीज़े भी दे रहा है आपको स्टेनलेस स्टील का यूनिबोर्डी डिजाइन और आपको H2H डिस यह शामी A1 लेना चाहते हैं तो शायद यह फोन आने के बाद इनकी प्राइजस कम हो तो रुकना ही समझदारी होगी मेरे दोस्तों दूसरी चीज़ जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला था वो है यह वाइफाई डबा अब यह वाइफाई डबा एक नया है जो सिर्फ बैंगलोर में है अभी यह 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 लोग ने एक स्टार्ट अप है यह यहां पर क्या किया हुआ है इन लोग ने यह साड़े 300 राउटर्स लगाए होएं अक्रॉस दे सिटी बैंगलोर के कोने-कोने पर राउटर्स लगे होएं और राउटर्स से करीमन 100 से 1500 आपको OTP आ जाते हो और OTP डालने के बाद आप Wi-Fi पे connect कर सकते हो इसके plans आप सुनोगे तो यहां पे आपको 100 MB मिलता है केवल 2 रुपे में 500 MB मिलेगा 10 रुपे में और 1 GB आपको मिलता है 20 रुपे में सिर्फ 20 रुपे में 1 डे की validity होती है तो यह एकदम Jio से compete कर रहा है दो तो जो लोग सोच रहे थे कि Jio की prices तो बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है अब हम क्या करेंगे कैसे वीडियो देखेंगे क्या कैसे YouTube सर्फ करेंगे दोस्तो तो फिकर नॉट बहुत सारे competitors आने वाले है market में यह Wi-Fi डबबा आज तो सिर्फ Bangalore में है लेकिन मुझे 100% security है कि इसे देखके काफी और startups खुल जाएंगे अलग-अलग city में या शायद यह Wi-Fi डबबा आपके शेर में आ जाए दोस्तो तो यह था एक और चमतकारी चीज जो मुझे आपको बतानी थी इस वीडियो में दोस्तो आपको यह वीडियो कैसा लगा है अगर अच्छा लग झाल